हेलो फूडीज़, कैसे हैं आप सब? आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं pav bhaji की रेसिपी, यानी कि bhaji की रेसिपी। pav तो मैंने कल शेयर किया था, घर पे pav कैसे बनाते हैं उसका वीडियो मैंने डाला है चैनल पे, आप देख सकते हैं। तो bhaji कैसे बना बनाएंगे तो उसका वीडियो आज मैंने आपके साथ शेयर करना है। तो यहाँ पे जो घर पे सब्जियाँ हैं, क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है तो सब्जियाँ मिल नहीं रही हैं, यहाँ पे मैंने लिए हैं तीन से चार कटे हुए प्याज, एक शिमला मिर्च कट कर ली है, तीन आलू कट कर लिए हैं और तीन से चार टमाटर कट कर लिए हैं। एक टुकड़ा मैंने लौकी का लिया है, उसे भी कट कर लिया है। यहाँ पे एक कटोरी मटर है हमारे पास, मटर को हमने बॉयल कर लिया है और अब हम इसे तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए हमने यहाँ पे ऑयल डाला है, डेढ़ चम्मच के बराबर, जैसे डेढ़ करछी होती है उसके बराबर हमने इसके अंदर ऑयल डाला है। ऑयल को अच्छा गर्म कर लेना है और इसके अंदर हम डाल देते हैं जीरा। जैसे अब लॉकडाउन चल रहा है, अब प्याज डालते हैं, प्याज को हमने गोल्डन होने तक भूनना है। जैसे लॉकडाउन चल रहा है तो यहाँ पे सब्जियाँ मार्केट में बिल्कुल भी नहीं मिल रही हैं क्योंकि मार्केट बिल्कुल बंद पड़ी है। तो घर में जो नॉर्मल सी चीज़ें होती हैं हम उससे सब्जी बनाएंगे, उससे bhaji बनाएंगे ये वाली। जैसे प्याज, टमाटर, अगर आपके पास लौकी नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, नॉर्मल आप बिना लौकी के भी बना सकते हैं। गाजर हो तो गाजर डाल सकते हैं। कुछ सब्जियां आपके पास पड़ी हैं तो आप ऐड कर दीजिए, अगर नहीं है तो स्किप कर दीजिए। अब थोड़े से प्याज भुन गए थे, अब उसके अंदर हम आलू डाल देते हैं। आलू को भी हमने तीन से चार मिनट अच्छी तरह भूनना है। आलू थोड़ा गल जाना चाहिए, जैसे सॉफ्ट हो जाना चाहिए अंदर से। दो से तीन मिनट भूनने के बाद आलू सॉफ्ट हो गया है। अब इसके अंदर मैं लौकी डाल देती हूँ। आपने सबसे पहले वो वाली सब्जियाँ डालनी है जो हार्ड है थोड़ी सी, जो सॉफ्ट हैं वो बाद में डालेंगे। अभी लौकी को भी हम इसके अंदर डाल के तीन से चार मिनट इसी इसी तरह पका लेंगे, इसी तरह भून लेंगे। मतलब अभी पानी वगैरह भी बिल्कुल नहीं डालना है। तीन से चार मिनट लौकी को भी आलू के साथ भून लेते हैं। अब देखिए इसको चार से पाँच मिनट हो गए हैं, अब ये काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। अब लौकी जब सॉफ्ट हो जाए उसके अंदर आप डाल दीजिए शिमला मिर्च, क्योंकि शिमला मिर्च बहुत कम टाइम में पक जाती है। इसको पहले ना डालें, इसे बाद में डालें। और जो टमाटर हैं वो भी बहुत सॉफ्ट होते हैं, वो भी जल्दी पक जाते हैं। और टमाटर और शिमला मिर्च को हम बाद में डालते हैं। अब ये है कि शिमला मिर्च नहीं है तो आप छोड़ दीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है। जो जो सब्जियां आपके पास हैं अवेलेबल हैं वो डाल दीजिए। अब हम इसे भी पकाएंगे इसके साथ दो से तीन मिनट ताकि ये भी सॉफ्ट हो जाएँ। आप इसके अंदर नमक ऐड कर सकते हैं, नमक ऐड करने से ये थोड़ा जल्दी पक जाती हैं। अभी देखिए अभी काफ़ी हार्ड हैं ये, अभी पकी नहीं है। अभी हम इन्हें पकाएंगे थोड़ी देर और। अब हम इसको ढक कर पकाएंगे थोड़ी देर के लिए ताकि ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। हम इस पर ऊपर ढक्कन लगा देंगे और दो से तीन मिनट इसे पकने देंगे, उसके बाद फिर चेक करेंगे।
अब देखिए थोड़ी देर हो चुकी है सब्जियों के पकते हुए, ये काफ़ी सॉफ्ट हो गई हैं। अब हमने इसके अंदर डाल देना है थोड़ा सा नमक। नमक डालने से ये सब्जियाँ बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती हैं और जल्दी से मैश हो जाती हैं, क्योंकि जो pav bhaji होती है उसमें सब्जियाँ बिल्कुल मैश करनी होती हैं, यहाँ पे सब्जियाँ दिखनी नहीं चाहिए। अगर मटर वगैरह थोड़े दिख रहे हैं तो वो अच्छे लगते हैं, लेकिन सब्जियों को आपने बिल्कुल अच्छी तरह मैश करना है। नमक डालने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब देखिए नमक डालने के बाद हमने इसे ढककर पकाना है थोड़ी देर के लिए और चार से पाँच मिनट इसे पकते हुए हुए हैं। अब हम इसे फिर से ढक्कन उतार कर एक बार सब्जियों को मैश करेंगे। अब देख लेते हैं सब्जियाँ अब थोड़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी हैं। सब्जियाँ बिल्कुल सॉफ्ट होनी चाहिए तभी अच्छी तरह मैश होती हैं। अब कोई मैशर ले लीजिए, अगर आपके पास है नहीं तो मैशर, आपने ऐसा करना है गिलास ले लीजिए, लंबे साइज़ का कोई भी गिलास ले लें, आप उससे अच्छी तरह दबाएं तो सब्जियाँ आपकी अच्छी तरह मैश हो जाएंगी। थोड़ी सब्जियों को मैश कर लें, उसके बाद आपने मटर डालने हैं। मटर पहले नहीं डालने हैं, अगर पहले डाल दोगे तो मटर बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। अब सब्जियां थोड़ी मैश हुई हैं, अब हमने इसके अंदर उबले हुए मटर डाले हैं। मैंने कच्चे मटर नहीं लिए हैं, आप भी मटर डाल रहे हैं तो उसे बॉयल कर लें, क्योंकि मटर कच्चे डालेंगे तो काफ़ी टाइम लगता है इन्हें पकने में। उबाल कर डालें, दो मिनट उबालना है बस, उसके बाद इसे मटर को आप यूज़ कर सकते हैं। अब हमने इसे मटर के साथ मैश करना है, क्योंकि थोड़े थोड़े पीस बीच में टूट जाएंगे और थोड़े बच जाएंगे। अब मैश करने के बाद आधा गिलास पानी का डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जो pav bhaji होती है बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होती है, बहुत ज़्यादा थिक नहीं होती है, ये थोड़ी सी लिक्विड फॉर्म में होनी चाहिए, हल्की सी पतली होगी तभी अच्छी लगती है खाने में। अब हम इसे ढक देंगे, थोड़ी देर के लिए और पकने देंगे। अब देखिए ढक्कन उतार के देखते हैं, दोबारा से हम इसे मैश कर देंगे। अब हमने बिल्कुल लास्ट स्टेज पे इसे मैश करना है। अच्छी तरह आप दबा दें क्योंकि सब्जियां बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी हैं, अब अच्छी तरह मैश हो जाएंगी। अब आपने बिल्कुल इनको अच्छी तरह मुलायम कर लेना है। आप देख सकते हैं सब्जियां हम मैंने अच्छी तरह मैश कर दी हैं और इसमें अभी मुझे ये बहुत गाढ़ी लग रही है। आपने अभी इसके अंदर और पानी डालना है थोड़ा सा और इसे थोड़ा सा पतला करना है। अब इसके लिए पहले तड़का बना लेते हैं हम। तड़का बनाने के लिए मैंने एक पैन गर्म होने के लिए रखा है, उसमें एक चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल आपने बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच हल्दी। हल्दी को हम लोग मसाले हम इसमें ऑयल में तब भून रहे हैं क्योंकि ये कच्चे ना रहें। एक चम्मच मैंने देगी लाल मिर्च डाली है। ऑयल गर्म हो चुका है, मैंने फ्लेम को बंद कर दिया है। आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च डाली है। ऑयल को, गैस को बंद कर दें एक बार। डेढ़ चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है मैंने। अब यहाँ पे pav bhaji मसाला जाएगा। pav bhaji का जो मसाला आता है ये रेडीमेड आता है, मार्केट में आपको पैकेट में मिल जाएगा, इजीली मिल जाता है ये। दो चम्मच मैंने यहाँ पे pav bhaji मसाला के डाले हैं और इसे अब अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे हम, अच्छी तरह भून लेंगे। फ्लेम को आपने बंद रखना है इस टाइम। अगर आप फ्लेम को चलता छोड़ोगे तो ये जो मसाला है वो जल सकता है। अच्छी तरह भूनने के बाद इसके अंदर आपने पानी डालना है। इसको सब्जी में आपने घोल के डालना है, ऐसे सूखा नहीं डालना, नहीं तो ये अच्छी तरह मिक्स नहीं हो पाएगा।
थोड़ा सा पानी डाल लेंगे इसके अंदर भूनने के बाद और फिर इसे डालेंगे सब्ज़ी के अंदर। अब हम फ्लेम को ऑन कर लेंगे। जब इसके अंदर पानी डालना है तब हमने फ्लेम को ऑन कर लेना है। अब देखिए आधा गिलास मैंने इसके अंदर पानी का डाला है और ये अच्छी तरह घुल गया है मसाला। इसमें बिल्कुल लम्स नहीं होने चाहिए और इसे अब हम डाल देते हैं सब्जी के अंदर, bhaji के अंदर डाल देते हैं। अब देखिए bhaji भी हमारी अच्छी तरह बन चुकी है। अब इसके अंदर हमने इस मसाले को डालना है। अब जो ये पैन है, आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालें और इसे घोलकर अच्छी तरह सब्जी के अंदर डाल दें, क्योंकि इसमें अभी पानी डालना है। सब्जी में मैंने पहले इसलिए नहीं डाला था कि पहले मसाला डालते हैं, बाद में चेक करेंगे, जितनी रिक्वायरमेंट होगी उतना पानी हम डाल लेंगे। अब हमने इसे अच्छी तरह मिक्स करना है मसाले को सब्जी के साथ, bhaji के साथ, और इसे पका लेंगे फिर थोड़ी देर के लिए। दो से तीन मिनट पकाना है, ज़्यादा देर नहीं लगेगी इसे पकने में। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अब देखिए मसाला अच्छी तरह मिक्स हो चुका है, pav bhaji काफ़ी गाढ़ी हो गई है। pav bhaji गाढ़ी नहीं होनी चाहिए ज़्यादा, फिर इसमें टेस्ट नहीं आता है। अब इसमें आधा गिलास पानी का और डालेंगे और इसे अच्छी तरह पका लेंगे। जब हम pav bhaji में आलू डालते हैं तो उसकी वजह से ये bhaji थोड़ी गाढ़ी बनती है। अब हम इसे ढककर पकाएंगे दो से तीन मिनट, उसके बाद हमारी bhaji सर्व करने के लिए रेडी हो जाएगी। अब देखिए दो से तीन मिनट पकाने के बाद हमने इसको खोलना है, ढक्कन को उतारना है। ढक्कन उतार के देखिए तो देखिए अब आपकी bhaji का टेक्सचर बहुत अच्छा आ जाएगा। बहुत अच्छी ये bhaji बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम एक बार इसे मिक्स कर देते हैं और इसके अंदर धनिया डालेंगे। अब कटा हुआ फ्रेश धनिया इसके अंदर डाल देते हैं और इसे कर लेते हैं मिक्स। तो अब हमारी bhaji सर्व करने के लिए रेडी है और इसे आप pav के साथ सर्व कीजिए। अगर आपको pav नहीं मिल रहा है, आप ब्रेड होते हैं जो होल व्हीट ब्रेड लीजिए, उसे आप तवे पे सेक लीजिए, उसके साथ सर्व कर सकते हैं। अदरवाइज़ फुलके के साथ भी इसे आप खा सकते हैं। ये लीजिए bhaji हमारी रेडी है। अब लीजिए bhaji को हमने pav के साथ सर्व किया है। मैंने pav बनाना सिखाया है, कल के वीडियो में ये था, जो हमारी लेटेस्ट वीडियो है चैनल पे आप इसे देख सकते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा बटर डालते हैं। आप देखिए बटर नहीं मिल रहा है तो मैंने थोड़ा सा घी डाला है इसके ऊपर और थोड़ा सा धनिया डाल देती हूँ और थोड़ा सा नींबू निचोड़ देते हैं। तो ये bhaji हमारी खाने के लिए बिल्कुल रेडी है, परफेक्ट bhaji बनकर तैयार हुई है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम आगे मिलते हैं आपके साथ किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, love you. ध्यान रखिएगा, घर में रहिएगा और सेफ रहिएगा। Thank you for watching.